तोस्तो इस्टार प्लस का मुस्ट पॉपुलर सीरियल गुम हैं किसी के प्यार में तो आप सभी देखी रहे हैं जहां हर दिन हमें कोई ना कोई नया ट्विस्ट देखने को मिलता रहता है जहां समराट अब अपनी मौत के बाद शो से एक्जिट हो जाएंगे जि हां जिसकी वज़े से इनके फैंस काफी जादा निराश हैं और सभी इस पर अपना अपना अलग रियाक्शन दे रहे हैं तो वहीं आम लोगों की तरह ही शो की लीड अक्टरस आईशा सिंग ने भी मौत के ट्रेक के साथ शो में समराट के एक्जिट पर रियाक्शन देते हुए ऐसी बात कह डाली जिससे जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे जी हां, इसलिए आज के हमारी इस वीडियो के जरीया हम आपको यही बताने वाले हैं कि मौत के ट्रेक के साथ समराट के एक्जिट पर क्या कहा सही ने जानना चाहते हैं अगर आप भी तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंच तक और अपने फेवरेट शोग गुम है किसी के प्यार में के लिए वीडियो को लाइक करना ना भूले सीरियल गुम है किसी के प्यार में जहां आपने देखा हर दिन लोगों को नए नए ट्विस्ट देखने को मिलते रहते हैं जहां मेकर्स ने फिर एक बार कहानी में ऐसा मोड ला दिया है जिसकी वजह से सारे दर्शकों की नजल सीरियल पर टिकी हुई है और दर्शकों के अंदर इतनी जादा एकसाइटमेंट आ गई है कि एक भी एपिसोड मिस नहीं करना चाहते और आगे की कहानी जानने के लिए एकसाइटिड रहते हैं जी हां जहां आपने हालगी में देखा कि सही की पुरानी आशिक जगताब की एंट्री हुई और उसने सही को गिटनैप कर लिया था जिसको बचाने के चक्कर में समराट सही के सामने ही अपनी जान कवा देते हैं जिसके पूरी जिम्मेदारी सही के घरवाले उन पर ही लगा रहे हैं यहां तक की उन्हें जेल में भी डाल दिया था हाला कि सही थाबित होने की वज़ा से उनके पती ने उन्हें जिल से निकाल भी दिया लेकिन इस मौत के ट्रैक के बाद समराट का किरदान निभाने वाले अभिनेता योगेंद्र विकरम सिंग शो से एंजिट करने वाले हैं जिसकी वज़े से इनके फैंस काफी अलग-अलग रेक्शन दे रहे हैं तो वहीं अब सरी ने भी इस पर अपना रेक्शन देते हुए अपनी बात कहड़ा लिया है जहां इन्होंने कहा है कि अगर ये शो से योगेंद्र चले जाएंगे तो मैं इन्हें काफी जादा मिस करूंगी क्योंकि साथ काम करते करते हमारी दोस्ती काफी अच्छी हो गई थी और मेरा इनके साथ काफी अच्छा बॉंड हो गया था ये मेरे बड़े भाई की तरह हैं हाला कि अगर ये शो से चले जाएंगे तब भी हमारी दोस्ती खत्म नहीं होगी पर मैं इन्हें हमेशा याद करती रहूंगी और इनका यही एमोशनल रियाक्शन दर्शकों को भी काफी एमोशनल कर रहा है वैल ये तो आने ओले टाइम में ही पता चलेगा कि या शो से समराट की एकजिट होगी या मेकर सुनकी वापसी करेंगे तो दोस्तों आईशा सिंग की इस बात को जानकर आप क्या कहना चाहेंगे आप अपनी राये हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही टीवी इंडरस्टिय से जुड़िया इसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले